दोस्तों स्वागत है आप सभी का विवेक मिश्चा टेग में टेस्ट इनुश्टर हम लोग एक और कंपनी का क्वार्टर थी का रिजल डिसकस करेंगे जिसका नाम वार्ड विजार्ड इनोवेशन एंड मोवैल्टी लिमिटेड है टेस्ट फर्स्ट टाइम इस कंपनी को बहतरीन रिटन प्रोवाइट किया है और अच्छा प्रोफॉर्मेंस रही है इसकी मैं पूरा फाइनसल कंडिशन सारी चीज़े चेक किया तो कंपनी ने अभी जो पिछले 12 महीने में जो 1-2 साल में जो ग्रोथ हुई है वो पिछले इसके 8-9 साल में नहीं थी तो काफी कंपनी को हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे इसके कैसे क्वाटर 3 के नतीजे आया है वो भी जानेंगे एच अपडेट आ जाएगा हम लोग कर लेंगे बाकी अभी जो इससे पहले ये वीडियो मेरे ख्याल से 8 बजे तक अपलोड हो जानी है उसके बाद आप लोग मैं बात कर रहा हूँ वाड विजार्ड इनोवेशन और मिवैल्टी लिमिंटेट पर तो इसी का डिस्कस करते हैं इसके कैसे नतीजे आया है और उसके बाद हम लोग एच अपसील का डिस्कस कर लेंगे चैहे आज हो सकेगा अगर आज आ जाता है तो आज ही वैसे आया तो अभी हम लोग डिस्कस कर लेंगे अभी तक आया नहीं है और को सकेगा तो मैं कल सुबह तक आपके लिए अपलोड कर दूँगा तो अभी हम लोग इसके अंदर वाड विजार्ड इनोवेशन और मोबिल्टी लिमिटेट काफी लंबा चोड़ा नाम है इसके बारा में जान कर रखा है उनका भी बहुत बहुत थैंक्यू आप भी जान कर सकते हैं उसका लिंग वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है वीडियो को लाइक करिए चली हम लोग इस्टार्ट करते है फटाफट विदाउट टाइम वेश्ट किये हुए तो 97 रुपी 40 पैसे के कर रहा हूं अब लाश्ट येर से भी पहले मतलब 20 में आप खरीदे होते कोविड वाले येर में तो आपको ये बहुत ही अच्छा मतलब सितंबर जुलाई उलाई में जिन्हों ने भी खरीदा उसके बाद से इसमें जो ग्रोथ हाई है वो बहुत घजब है क्योंकि पिट् एक्ट्रिक वहिकल 30-40-60 ऐसे जो जिस टाइब की मतलब माइलेस दे उस टाइब की स्कूटी इलेक्रिक स्कूटी तो उस हिसाब से इसका विजनस बहुत ग्रोथ हुआ है स्कूटर का और इन शीजों का और सुल्ट में इस कंपनी का है बाकी तो अभी यहां पे मेंसें करने के लिए कंपनी ने दिखिए इसके प्रोफाइल जी मैं देख रहा था तो सेक्टर अभी फाइनेंस का है इंडेस्ट्री रियल इस्टेट डेवलेप्मेंट का मेंसन कर रखा है पर अब जो मुख्य रूप से मैंने इनका देखा है वर्क का जो प्रॉफिड रोथ वो इन ही चीजों से हुआ है काफी गजब की इनकी मतलब बाइक और स्कूटी यह सब दिखती है तो उसके वाज़े से और भी अच्छा इसमें आपको ग्रोथ दिख जाएगा सस्टेमनेबल इसमार्ट यह सब मतलब तो इस तरीके का रहा है और काफी अच्छा इनका सेल भ पर हाँ इनों ने जो अब जो कदम इवाइकल में रखा है वो थोड़ा मेरे को लगता है कि बेटर रखा है अच्छे टाइम पर आ गए है इस फील्ड में और अच्छा ग्रोथ और करेगी ए कंपनी तो इस टाइप की इसकी कंडिसन है बाकी आप इसकी वेबसाइट खोलके सारी चीज़ें आप रीड कर सकते हैं इस पर सब आपको मिल जाएगा जो में चीज़ें हैं फाइनेसल का वो हम लोग अब समझ लेते हैं इसका और देखें ट्रेस मैं इस पर अपडेट करते रहा रहा हूं जैसे ही आजाएगा हम लोगों को HFCL का मैं आपको तूरन दिखा दूंगा अभी तक तो नहीं आया है बाकी भी कंपनियों का यहां पर रिजल्ट है आप लोगों को जिन जिन का चाहिए अगर प्रेशनली चाहिए तो भी आप कमेंट करके बता सकते हैं जिस पर ज्यादा लाइक होंगे मैं उनका ऐसे ही बना दूंगा अगर आपका आपको BSC में ही देखने को मिलेगा NSC पर ढूनेंगे तो NSC की साइट पर ढूनेंगे तो नहीं मिलेगा पिछले 12 मेने की देखिए जैसा कि मैंने वीडियो स्टार्टिंग में ही बताया कि कंपनी की जो प्रफॉर्मेंस वो बहुत अच्छी ग्रोथ हुई है और वो यहां पे आपको नंबरों में दिख जाएगी 995% परसेंट प्रॉफिट ग्रोथ सेल ग्रोथ भी 604% नतीजे भी बहुत बहतरी अभी जो अभी हम लोग डिसकस करने वाले हैं Q3 के वो भी 128% सितंबर से बेटर आए हैं तो और अच्छे चांसे हैं इसके ग्रोथ के वो भी आ जाता है अब डारेक्ट हम नतीजों को ही डिसकस करते हैं बाकी सारी चीजे मैंने प्रॉफाइल के बारे में भी आपको काफी कुछ बता दिया यहाँ पर देखिए जो डेप्टर डेज और इन्वेश्टर बहुत अच्छा कंपनी ने इंप्रॉब किया है अल्मोस्ट डेप्ट फ्री है कंपनी तो उसकी वज़ए से यह जो ग्रोथ है रहली है वो आपको देखने को मिला है वरना काफी टाइम से यह बस 7 रुपे, 6 रुपे, 7 रुपे, 7 रुपे के अराउंड ही मुवमेंट दिखाई थी कंपनी ने अभी इसके जो नतीजें आ है उसको हम लोग डिसकस करते हैं हम लोग दोस्तों बात करेंगे यहां पर आपको दिसम्बर का जो अभी आज आया है उसके बाद LAST QUARTER का और LAST YEAR का तो LAST YEAR से सबसे पहले compare करते हैं यहां पर आपको देखेंगे पुर्आने QUARTERs में देखिए दोस्तों कुछ होटा नहीं था थोड़ी सी सेल आती थी और वो भी नामात रुकी तो लास्ट येर से देखते हैं तो दिसंबर में लास्ट येर 10.68 मतलब करोर की सेल आई थी और वहाँ पे कंपनी को थोड़ा सा लॉस हुआ था और नेट में आते आते 74 लैक का प्रॉफिट हुआ था तो इस टाइब के नतीजे थे अभी जून और इस लेटेस्ट कॉटर में जो आया है वहाँ पे 4.33 करोण का प्रॉफिट हुआ है देखिए लास्ट येर नेगिटिव में नमबर थी तो बहुत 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 है और यहाँ पे आपको द कमपनी का प्रॉफिट बहुत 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 करहती है अदि आपको यहाँ पे यह तक कर रखा है तो आपको देखिए का नंबर इसके नेगिटीब में ही रहते थे पर आप यह देखिए अभी just last year से ही, जो covid वाला year था, 2020 वाला, fi21 वाला, वहाँ पे आप देखिए 2 करोड का company को profit हुआ है, और अभी year complete भी नहीं हुआ है, अभी just Q3 आये हैं, और वहाँ पे आप देखेंगे, 121 करोड की company ने sale कर दिया है, operating से profit 11 करोड का हुआ है, और net profit में 6 करोड प यह company और growth वाले period पे है, तो investment के लिए काफी अच्छा रहेगा करने के लिए, तो यह company मैं ऐसे ही quarterly results चेक कर रहा था, company को, तो मुझे नजर आया, और share holding patterns भी इसका अच्छा है, promoters के पास अच्छी holding है, उसके बाद public के पास है, तो share holding patterns में भी कोई इतनी दिक्कत की बात नही तो इसमें बात करते हैं खरीदने की, तो अगर इसको आपको खरीदना है दोस्तों, तो इसमें जो अभी support दिख रहा है, वो हम लोगों को दिखता है, 66 रुपीज, 66 रुपीज, 65 पैसे के राउंड, buy करने की positions जो है, वो आपको इस level के राउंड दिख जाती है, एक लेते हैं, तो बहुत बहुत बहतरीन रहेगा, और आप ये देखिए, चार्ट में, ये जैसे ही company लोगों के नजर में आनी शुरू होई है, अच्छा खासा इसमें volume generate होना शुरू हो गया है, और अच्छी growth पे है, तो ये अच्छी company है, अभी नतीजे आ गया है, तो अगर फिलाल, all time high वाले ही, जो target होंगे, वही सब all time high ही दिखेगा, फिर भी मैं इसमें अगर कोई target हो, तो अभी हम लोग all time high target के लिए, ये yellow light color में mark कर देता हूं, 155 rupees, 157 rupees के round का दिखता है, तो इस हिसाब से इसमें entries नजर आती है, ये ही total update था, मैंने आपको बता दिया है, क्य क्या करना है, क्या support है, कहां पर buy करना है, क्या जल्दी वाले target है, क्या दूर वाले target है, thanks for watching this video, मिलते हैं आपको next comment की साथ, next video में